माता लक्ष्माए नमाहा माता लक्ष्मी हम सब के लिए वंदनिये हैं क्योंकि माता लक्ष्मी ही हमें जीवन की हर आवश्रक्ता के लिए धन प्रदान करती हैं परंतु जब धन की कमी होती है तो संपूर्ण जीवन कष्ट में बन जाता है अभाव, तंगी और कर्ज आपके जीवन को नर्क बना देते हैं जीवन की सभी उमीदें खत्म हो जाती है और ये सब लक्षमी जी के रूठने पर होता है माता लक्षमी की अगर कृपा हो जाए तो व्यक्ति संसार के सभी सुखों का अधिकारी हो जाता है और धन दौलत, चल अचल संपत्ती, सोना चांदी, गहने जेवर और वाहन सहित सभी सुखों को पाता है इसलिए कहा जाता है तुम बिन यग्य ना होवे, वस्ट ना कोई पाता, खान पान का वैभव, सब तुमसे ही आता अगर लक्ष्मी माता की आप पर कृपा हो जाए, तो आप मिट्टी को भी छूले, वो भी सोना बन जाए जिस काम पे आप हाट डालें, वो काम अवश्य बनेगा परन्तु माता लक्ष्मी को प्रसन करना इतना आसान नहीं माता लक्ष्मी को सरलता और शीगरता से प्रसन करने का केवल एक ही उपाय है श्री लक्ष्मी कुबेर संपूर्ण यंत्र जी हाँ, श्री लक्ष्मी कुबेर संपूर्ण यंत्र हजाता रहा है घर के बिमार सदसे का इलाज नहीं करा सकते धन के बिना ना आप मकान बना सकते हैं ना ही दुकान खरीच सकते हैं धन के बिना आप अपने विवाह योगी बेटी का ब्या भी नहीं करा सकते धन के बिना तो आप पूजा पाच और कोई दान भी नहीं कर सकते इसकी पूर्ती के लिए ही हमारे रिशी मुन्यों ने श्री लक्षमी कुबेर संपूर् ताकि इस संसार में किसी भी गरीब को माता लक्षमी की कृपा से वंचितना रहना पड़ी। श्री लक्षमी यंत्र जो धन प्राप्ति के नए मार्ग खोलता है। इसके दर्शन करके जाने पर बिस्निस और जॉब इंटर्व्यू में सफलता मिलती है। साथ ही आपको मिलता है एक श्री लक्षमी यंत्र जो घर में धन को निरंतर प्रवाहमान बनाता है। यही नहीं श्री लक्षमी कुबेर संपोन कवच के साथ आपको पहार सुरुप दे रहे हैं। दूसरा श्री लक्षमी कुबेर संपोन कवच ताकि आपके परिवार को अधिक तम आर्थिक लाब हो। श्री लक्षमी कुबेर संपोन यंत्र का वास्तविक मुल्य कहीं अधिक है। लेकिन नवग्रह संस्थान की हार्दिक इच्छा है कि कोई भी व्यक्ति दरिद्र ना रहे एवं सभी धनवान हो। इसलिए श्री लक्षमी कुबेर संपोन यंत्र को मात्र 29 सोर रुपए कि सहयोग राशी में आपको प्रदान कर रहे हैं। संस्थान को यंद्र पर पूर्ण विश्वास है। परंतु आपकी संतुष्टी के लिए संस्थान आपको 30 दिनों की मनी बैक गारंटी दे रहा है। ज़दिपीस से आपको लाब होना निश्चित है। मा लक्ष्मी की दया से आपको समाज में प्रभाव शालीपद और प्रतिष्टा की प्राप्ती होती है। अब अशोग जी को ही ले लीजे। आप किसी सेट के फार्म हाउस में नौकरी करते थे। और सेट जी के गाड़ी भी चलाते थे। पर आज अपना ट्रावलिंग का काम है जिसमें आठ गाड़ियां चलती हैं। वहाँ जाकर मुझे पता चला कि में जीटी रोड पर हमारी कई जमीने पड़ी हैं। मैंने अंदर ही अंदर पटवारी से मिलकर गिरदावरी अपने नाम करा ली। और एक कंस्रुक्शन कंपनी को अपनी जमीन दो करोर सत्तर लाख रुपे में बेच दी। फिर उसी कंपन है कि मैं खिसमत का धनी हूँ लेकिन मैं ये मानता हूँ कि मुझे जीवन में जितना भी धन मिला है वो श्री लक्षमी कुबेर संपून यंत्र की वजह से मिला है। परना मेरी उकात कुछ भी नहीं थी। परना मेरी जीवन में जीवन में धन लेकर आती है। अधिकारी हो जाते हैं। जहां पर श्री कुबेर जी का यंत्र होता है वहाँ धन के भंडार हमेशा भरे रहते हैं। धन और संसारिक सुक सुविधाओं की कभी कमी नहीं होती। यह बिजनस और करियर में विशेश रूप से आर्थिक उन्नति देता है। लक्ष्मी जी की सिद्प्रतिमा घर, दुकान, फैक्टरी के पूजा स्थल में स्थापित करने पर ये पवित्र प्रतिमा सवभाग्य एवन एश्वर्य लेकर आती है। लक्ष्मी जी की ये सिद्प्रतिमा की एक और विशेशता है। इसमें माता लक्ष्मी बैठी हुई है। जिसका अर्थ है धन में स्थिर्ता रहेगी और आपका भाग्य प्रबल होगा। मेरु श्री यंत्र इसकी आकरिति कच्छुए की तरहां होती है। आर्थिक संपन्ता और संपत्ती पाने का ये सबसे पुराना वैदिक यंत्र है। मेरु श्री यंत्र संपत्ती में दिन दुगनी राच चौगनी वृद्धी करता है। गोल्ड प्लेटिल लक्ष्मी यंत्र इसे कारिस्थर, घर, तिजोरी और अलमारी में स्थापित किया जाता है। लक्ष्मी यंत्र धन की हर मनो कामना को पूर्ण करता है और आपको विभिन रास्तों से आई की प्राप्ती होती है। लक्ष्मी चरण पादुका पर वो 16 पवित्र शुपचिन हैं जो स्वर्ग में पहली बार कदम रखने पर अंकित हुए थे। लक्ष्मी चरण पादुका को स्थापित करने का अर्थ है स्वयम माल लक्ष्मी का आगमन। घर, ओफिस, ताक्ट्री जहां भी लक्ष्मी चरण पादुका स्थापित होती है वहां धन अपने आप चला आता है। ये मेहनत के साथ किस्मत भी चाहिए इसलिए आप श्री लक्षमी को बेर संपोनियंत्र धारन कीजिए ये आपकी किस्मत चगा कर आपको धनवान बनाएगा बेटियों की शादी से बड़ी कोई चिंता नहीं होती जिनके घर में शादी के लाइक बेटियां हैं वो इस बात को अच्छी तरह समझ सकते हैं मेरी दो बेटियां हैं बहुत होनहार बहुत सुशील लेकिर उनकी शादी की चिंता खाये जा रही थी क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं था इस चिंता में हमें रात रात भर नींद नहीं आती थी एक दिन टीवी पर श्री लक्ष्मी कुबेर संपूर्ण यंतर का प्रोग्राम देखा और पूरी आस्था और श्रद्धा से मंगा कर हमने धारण किया और कुछी दिनों में इसका प्रभाव भी देखने को मिला हमारी पुष्टैनी जमीन का जो केस पिछले 20-22 साल से चल रहा था अचानक उसका फैसला आ गया और हम वो केस जीत गए आप इसे मा लक्ष्मी का आशिरवाद समझे या हमारी अच्छी किस्मत मैं तो इसे मा लक्ष्मी का आशिरवाद ही मानती हूँ हमारे दिन बदल गए हमारी बेटियों की शादी भी बड़े अच्छे घरों में हो गई और इनका काम भी अच्छा चल रहा है आप से रुष्ट होई माता लक्ष्मी को मनाने तथा उन्हें हमेशा के लिए अपने घर में लाने का आपके बास एक सुनहरा आवसर है आज ही श्री लक्ष्मी को बेर संपूर्ण यंत्र मंगा कर धारन कीजिए जिन्दगी में सबसे बुरा तब होता है जब हमें किसी के सामने हाथ फैलाने पड़ते हैं कर्ज मांगना पड़ता है एक खुद्दार आदमी कर्ज लेने के बाद कभी भी चैन की नीद नहीं सो पाता इसलिए कर्ज मुक्ती के लिए श्री लक्ष्मी को बेर संपूर्ण यंत्र धारन करें आपके हर प्रकार का कर्ज और रिन मुक्त हो जाएगा और जीवन में फिर कभी किसी के सामने आपको हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे नहीं गिर गिडाना पड़ेगा मेरे पती की आटो मार्केट में दुकान थी लेकिं शराब और जुए की लत ने सब कुछ बरबाद कर दिया उन्होंने दुकान पर भी जाना बंद कर दिया मेरे साथ गाली गलोज करने लगे और अगर उन्हें काम के बारे में कहती थी तो मार पीट करने लगते थे मैंने उनके लिए श्री लक्ष्मि कुवेर संपूरी अंत्रमगवाया दो तिन दिन बाद ही कहने लगे मेरा लंच पैक कर दो दुकान पर जाऊंगा महिनी के अंदर ही इन्होंने शराब छोड़ दी और हमारे पुराने दिन फिर से लोट आए हफता पहले ही मार्केट में एक नई दुकान खरी दी है कहते हैं कि जब दोनों बेटे बड़े हो जाएंगे तो उनके लिए अलग-अलग दुकान खुलबा दूँगा ये पत्र हमें लिखा है गुजरात से प्रवीन कुमार जी ने ये लिखते हैं कि श्री लक्ष्मी कुबेर यंत धारन करने के बाद इनके कारे में बहुत वृद्धी हुई है पहले ये सिर्फ 4-4,5,000 की नौकरी किया करते थे एक फैक्टरी में और आज लक्ष्मी माता की कृपा से इनके अपने कार खाने है ये पहले किराय के घर में रहा करते थे और अब इनके पास खुद का घर है और ये महीने में 40-50,000 रुपे कमा लेते हैं क्या बात है आईए देखते हैं कि अगला पत्र किसका है अगला खाते हैं मेरट से सुशील कुमार जी का ये लिखते हैं कि इनकी स्कूटर ठीक करने की एक छोटी सी दुकान थी इनके दो बेटे हैं जो जादा पढ़ नहीं पाए तो वो भी दुकान में काम करने लगे धीरे धीरे इनका काम कम होता गया और खाने के लाले पढ़ने लगे और उसके बाद ये लेकर आये श्री लक्ष्मी कुबेश संपूर नयंत्र इन्होंने सेकेंड और गाड़ियों को खरीदने और बेशने का काम शुरू किया है और आज लक्ष्मी माता की कृपा से इनके पास धन और दौलत के कोई कमी नहीं है ये पत्र आया है देहरा दून से विवेग जी का और ये लिखते हैं कि श्री लक्ष्मी कुबेश संपूर नयंत्र ने मेरे जीवन को बरबाद होने से बचा लिया कई सालों से रेडियो टीवी ठीक करने की दुकान चला रहा था जिसमें मुश्किल से घर का गुजारा चल पाता था लेकिन श्री लक्षमी कुबेर संपूर्ण यंत्र के आशीश से आज इनका electronics का showroom है नवग्रे संस्थान से प्रती दिन सेकडों व्यक्ती टेलेफोन के माध्यम से श्री लक्षमी कुबेर संपूर्ण यंत्र मंगवाते हैं और कुछ दिनों बाद जब वो अपने अनुभव लिखकर भेजते हैं तो हमें अत्यंत प्रसंता होती है क्योंकि आज तक जितने भी व्यक्तियों और परिवारों ने श्री लक्ष्मी कुबेर संपूर्ण यंत्र मंगवाया है उन्हें आर्थिक लाब अवश्य हुआ है श्री लक्ष्मी कुबेर संपूर्ण यंत्र धन में दिन दुगनी राच चौगनी व्रिधी करता है क्योंकि श्री लक्ष्मी कुबेर संपूर्ण यंत्र की प्रतियक सामगरी धन लेकर आती है इसमें आपको मिलता है मा लक्ष्मी का आशिरवात प्रदान करने बाला श्री लक्ष्मी कुबेर संपोन कवच जिसमें एक ओर स्वेम माता लक्ष्मी विराजमान है तो दूसरी ओर है श्री लक्ष्मी यंत्र जो धन प्राप्ति के नए मार्ग खोलता है साथ में आपको मिलता है धन में निरंतर वृथि करने बाला एवं स्थाइत्व प्रदान करने बाला भगवान कुबेर का एक श्री कुबेर यंद्र विश्व का सबसे प्राचेन यंद्र मेरू श्री यंद्र जो भूमी और चल अचल संपत्ति का सुख लेकर आता है गुप्त धन और रुका हुआ धन लेकर आने बाली मा लक्षमी की लक्षमी चरन पादुका मा लक्षमी की सिद्ध प्रतिमा जिसके दर्शन करके जाने पर बिसनिस और जॉब इंटर्व्यू में सफलता मिलती है साथ ही आपको मिलता है एक श्री लक्षमी यंत्र जो घर में धन को निरंतर प्रवाहमान बनाता है यही नहीं श्री लक्षमी कुबेर संपोन कवच के साथ आपको पहार सोरुप दे रहे हैं दूसरा श्री लक्ष्मी कुबेर संपोन कवच, ताकि आपके परिवार को अधिक तम आर्थिक लाब हो। श्री लक्ष्मी कुबेर संपोन यंत्र का वास्तविक मुल्य कहीं अधिक है, लेकिन नवग्रह संस्थान की हार्दिक इच्छा है कि कोई भी व्यक्ति दरिद्र ना रहे एवं सभी धनवान हो इसी दिए श्री लक्ष्मी कुबेड संपुन यंद्र को मात्र 29 सो रुपए कि सहयोग राशी में आपको प्रदान कर रहे हैं संस्थान को यंद्र पर परिवार एक निश्चिंत जीवन जीते हैं हमारे लिए हर दिन दीपावली है हर पल खुशियों भरा है अब तो मा लक्ष्मी से यही प्राथना है कि माता लक्ष्मी की दया दृष्टी हमेशा हमारे परिवार पर बनी रहे मा लक्ष्मी के साथ ही धन के रक्षक कुबेड जिबी सदेव आपके साथ रहेर आपको धन्य सहित जीवन के सभी साथों सुख प्रदान करे इस सुबिछशा के साथ मैं धन और स्वभाग्य प्रदाय नी माता लक्ش्मी को कूने प्रणाम करती हूं जै मालक्ष्मी